Hello everyone, this is Dr. S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College और हम लक्ष्य MBBS series के आगे बढ़ चुके हैं। हम लोगों ने अभी तक डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट किया है सक्सेसफुली, रेस्पिरेटरी सिस्टम कंप्लीट किया है, सर्कुलेटरी सिस्टम कंप्लीट किया है और आज बारी है एक्सक्रीटरी सिस्टम का। जो बच्चे रेगुलर आते होंगे वो काफ़ी फ़ायदा उठा रहे होंगे। तो आप अगर नए हैं इस चैनल के ऊपर तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ये जो रेड कलर वाला बटन है इसे ज़रूर दबाइएगा और यहाँ पे ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि हर दिन आप क्लास से रूबरू हो सकें और मज़ा उठा सकें। आज जो भी मैं पढ़ाऊँगा इस टेलीग्राम के ऊपर नोट्स मिल जाएंगे, डेली DPP मिलते हैं, डेली प्रैक्टिस पेपर मिलता है और हैंड रिटन नोट्स इस टेलीग्राम पे मिलेगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कमेंट सेक्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उससे आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। और मैं अनअकैडमी पे लाइव पढ़ाता हूँ, तो आप अपने प्ले स्टोर से, एप्पल स्टोर से, गूगल स्टोर से जो भी है डाउनलोड अनअकैडमी लर्निंग ऐप, फिर वहाँ गोल सेलेक्ट करिएगा NEET UG, invite को डॉक्टर SK Singh लगा दीजिएगा, हर वर्ड कैपिटल लेटर, तो आप इस क्लास में आ सकते हैं। ये क्लास अनअकैडमी का ट्रेंडिंग क्लास है, बहुत सारे बच्चे आते हैं और इससे फ़ायदा उठाते हैं। That's guess the word series, NCERT filling up होता है जो फ्री है अनअकैडमी पे हर दिन सुबह 9 बजे और शाम को 8 बजे। इनवाइट को डॉक्टर SK Singh लगा के इस क्लास का हिस्सा बन सकते हैं और आप जो है बेस्ट कर सकते हैं, बेस्ट में बेस्ट कर सकते हैं। आज एक्सक्रीटरी सिस्टम की तरफ आपका रुख मोड़ेंगे और आज डिस्कस करेंगे एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो सबसे पहले बात कि एक्सक्रीटरी सिस्टम की ज़रूरत क्यों पड़ी है ना। जिस प्रकार हम जो भी खाना खाते हैं उसे डाइजेस्टिव सिस्टम उसे कंट्रोल करती है, यानी उसका डाइजेशन होता है। फिर हमने सांस लेने की विधि समझा, फिर सर्कुलेशन के बारे में पढ़ा। आज यहाँ पे एक्सक्रीटरी सिस्टम रहेगा। एक्सक्रीटरी सिस्टम बेसिकली जो भी आप खाना खाते हैं, राइट, तो उससे अनडाइजेस्टेड पार्ट जो है बॉडी से बाहर निकलता है, है ना। तो वो रेक्टम और एनस से बाहर निकल जाता है, बट अनडाइजेस्टेड पार्ट में, अनडाइजेस्टेड पार्ट में कुछ नाइट्रोजीनियस वेस्टेज रहते हैं, कुछ नाइट्रोजीनस वेस्टेज रहते हैं, है ना। तो the nitrogenous waste should be remove from the body, क्योंकि अगर ये बॉडी में इकट्ठा हो जाए, ये बॉडी में इकट्ठा हो जाए तो बहुत खतरनाक है। और ये अगर नाइट्रोजीनियस वेस्ट हमारे बॉडी में इकट्ठा हो जाए तो इससे सबसे ज़्यादा जो प्रभाव जिस ऑर्गन का पड़ेगा वो ब्रेन को पड़ेगा। ब्रेन में प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी और ब्रेन सही से काम नहीं कर पाएगा। इसलिए इस चैप्टर की हमें ज़रूरत पड़ी है।
So excretory product and their elimination, this notes is totally based on the NCERT और ये नोट्स आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा, आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरा मानना तो ये है तो आप एक समय में एक ही काम कर सकते हो, या तो आप अच्छे से ध्यान लगा के समझ सकते हो या लिख सकते हो, दोनों एक साथ नहीं हो सकता है। अगर आप दोनों एक साथ कर रहे हो तो या तो आप खाली लिख रहे हो या खाली आप सुन रहे हो। तो खाली सुनना है, ये नोट्स आपको मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। So animals accumulate ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide, water, ions like sodium, potassium, chlorine and phosphate and sulphate etcetera. जितने भी एनिमल्स होते हैं उनमें ये सारे नाइट्रोजीनियस वेस्टेज रहते हैं, जैसे कि ammonia, urea, uric acid, carbon dioxide, water, ions, ये सारे चीज़। तो they can be either remove metabolically, they either form by the metabolism और एक्सेस इंजेशन, है ना। तो हमारे बॉडी में दो चीज़ें लगातार चलती रहती हैं, हम खाते रहते हैं, है ना, एक्सेसिव इंजेशन होता रहता है हमारे शरीर में, और उस एक्सेसिव इंजेशन के वजह से ये सारा चीज़ नाइट्रोजनियस वेस्टेज बनता रहता है। हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म भी चलता है, अगर आपने जो भी खाना खाया है उसका डाइजेशन होता है, एक्सक्रीशन होता है, एलिमिनेशन होता है, एक्युमुलेशन होता है, तो उस वक्त भी ये सारे चीज़ें चलती रहती हैं। इसलिए नाइट्रोजनियस वेस्टेज हमारे शरीर में इकट्ठा होने लगते हैं। So this substance has to be remove totally और पार्शियली। ये जो सब्सटेंस बने हैं, जो यूरिया, यूरिक एसिड, अमोनिया, या तो ये पूर्ण रूप से पूरे बॉडी से रिमूव होने चाहिए या कुछ रिमूव होने चाहिए। अगर हम सोडियम के बारे में बात करें तो आपको क्या लगता है कि सोडियम अगर पूर्ण रूप से बाहर निकल जाएगा, ठीक है, अगर सोडियम पूरे रूप से बाहर निकल जाएगा तो बताइए कि हमारे लिए नुकसान है या फायदा है? यस प्लीज, हाँ जी, क्या क्या फायदा होगा, नुकसान होगा? It's technical Gyan, Chanda, Indu, Priyanshu, Mansi, Isha, Indu, Prajali, hello hello, Preeti, Manjeet Kaur, Manjeet Kumar, Seema, Mohammad Javir, Rohan Ayush, Ruchi Mishra, Janvi Thakur. बताइए कि अगर मान लीजिए कि सोडियम पूर्ण रूप से, है ना, टोटली रिमूव हो जाए हमारे बॉडी से, टोटली रिमूव हो जाए हमारे बॉडी से, तो ये हमारे लिए नुकसान होगा कि फायदा होगा? नुकसान होगा। क्यों? कि this sodium is important electrolyte, this is important electrolyte है ना, ये इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोलाइट्स है। सबसे पहली बात, दिल के धड़कने के लिए इंपॉर्टेंट है, हार्ट बीट के लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। दूसरा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर किसी सेल को ग्लूकोज चाहिए, मान लीजिए ये सेल है और नाराज है, ये सेल है नाराज है, क्यों? क्योंकि इसके पास ग्लूकोज नहीं है। तो ग्लूकोज अपने आप इस सेल के अंदर नहीं आएगा, ग्लूकोज अपने आप इस सेल के अंदर नहीं आएगा। सोडियम पहले ग्लूकोज से दोस्ती करेगा, सोडियम पहले ग्लूकोज से दोस्ती करेगा, कहेगा सोडियम ग्लूकोज से कि yes would you like to friendship with me, जो कि तुम्हारा सबसे पसंदीदा लाइन है, I know that, ठीक है। तो ग्लूकोज कहेगा चलो कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। और ग्लूकोज को कहेगा चलो तुम सेल के पास घुमाने ले चलता हूँ, और सेल टप से खींच लेगा और सेल हो गया खुश। मेरा यार हंस रहा है ग्लूकोज की बारिश की जाए, मेरा यार हंस रहा है ग्लूकोज की बारिश की जाए। तो this is very very important, this sodium is very important. तो अब it depend करता है, अब टोटली सोडियम नहीं होना चाहिए, बट अदर हैंड अमोनिया की बात करें तो अमोनिया टोटली होना चाहिए, है ना, बॉडी से पूरी पूर्ण रूप से बाहर जाना चाहिए। अगर थोड़ा सा भी अमोनिया रह गया तो काम गड़बड़ हो जाएगा, हमारे शरीर में नुकसान हो जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा एज है जो आपको जानना चाहिए। Nephrology is a study of kidney and their disease which affiliate them, उससे संबंधी सारी चीजें। Now ammonia, urea और यूरिक एसिड, यही तीन सबसे ज्यादा नाइट्रोजीनियस वेस्टेज माने जाते हैं हमारे शरीर के। Ammonia, urea, uric acid, ammonia, urea, uric acid, right. Ammonia, urea, uric acid, they are major form of nitrogenous wastage excreted by the animals. They are major form, ये बहुत मेजोरिटी ऑफ नाइट्रोजीनियस वेस्टेज यही होते हैं, ammonia, urea, uric acid. So ammonia is the most toxic, सबसे जहरीला है अमोनिया, ठीक है। सलमान खान को सांप ने काट दिया था, सोचो जहरीला ने नहीं काटा था, ठीक है, जहरीला काटते तो आज गड़बड़ हो जाता, ठीक है। तो ammonia is the most toxic form and they required large amount of water for the elimination. मतलब कि इस टॉक्सिक चीज़ों को बाहर निकालने के लिए बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। पानी, अब मान लो कि तुम्हारे फर्श पे गंदा है तो क्या करोगे, पानी उस पर मारते हो। अब बहुत चिपका हुआ है एकदम, हाँ, सारे चिपके चिपके दाग हैं, तो ज़्यादा पानी चाहिए। तो यही है बेटा, ये जो अमोनिया है ये बहुत ज़्यादा डेडली है, तो इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है तभी ये बॉडी से बाहर निकलेगा, ठीक है। Whereas the uric acid being least toxic can be removed with the minimum loss of water. Minimum loss of water इसको ज़रूरत होती है, मिनिमम लॉस में ये काम हो जाता है इसका, है ना। On the basis of excretory wastage animals can be divided into the three group, है ना। जो अमोनिया को एक्सक्रीट करेगा उसे कुछ और कहते हैं, यूरिया को कहता है कुछ और कहते हैं, और यूरिक को करता है कुछ और कहते हैं। तो start with the ammonotelic animals. अगर आपको रंग बिरंगा नहीं दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि आप लोग जो होते हो नोट्स बनाते हो, है ना, और नोट्स में क्या करते हो, लाल पीला हरा नीला करते हो। तो ये मुझे एहसास था कि आप बिना लाल पीला हरा नीला के काम ही नहीं होगा, तो इसलिए मैंने लिख दिया है, है ना। तो आपको लाल पीला हरा नीला भी नहीं करना है, ऑलरेडी कर दिया है पूरा, है ना। बस आपको इसको डाउनलोड करना है, हो सके तो प्रिंट आउट निकाल लेना, नहीं निकाल सकते हो तो वेल एंड गुड, ठीक है। और बस पढ़ना शुरू कर दो। The process of excretory ammonia is called ammonotelic, ammonotelic, ठीक है। Example bony fish, aquatic amphibians, aquatic insect, है ना। ये तीनों एग्जाम्पल रटे होने चाहिए, दिमाग के अंदर छाप लो, ठीक है, ये आना ही चाहिए। अमोनोटेलिक ऐसे एनिमल्स होते हैं जो अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं, bony fish, aquatic amphibian, aquatic insects. Ammonia is a readily soluble and generally excreted by the diffusion across the body surface. Body के सरफेस से ये डिफ्यूजन होता रहता है ना, बॉडी के सरफेस से ये डिफ्यूजन होता रहता है through the gill surface in fish and ammonium ion. Ureotelic ऐसे एनिमल्स जो कि क्या सिक्रीट करें, क्या एक्सक्रीट करें बेटा, सिक्रीट नहीं एक्सक्रीट, यूरिया, जैसे कि हम, अबे हम नहीं तुम भी, ऐसा नहीं, तुम भी तो मनुष्य ही हो। तो excretory urea, they are called ureotelic, they are called ureotelic. Terrestrial adaptation necessary for the production of lesser toxic nitrogen wastage like urea and uric acid for the conservation of water, mammals and shark. Mammals and shark. Direct आपके एग्जाम्पल पूछे जाएंगे, है ना, एग्जाम्पल बस बता दोगे काम हो जाएगा। एक लास्ट है यूरियोटेलिक, जैसे मान लो कि तुम सज धज के बिल्कुल बाल वोल बढ़िया सेट करके, है ना, जा रहे हो मिलने, किससे, मामा से, और किससे, तो रास्ते में ही टप से आपको जो है बर्ड्स ने, है ना, टीका कर दिया, यहाँ पे टीका हो जाएगा व्हाइट कलर का। तो ये जो टीका होता है बर्ड्स जो करते हैं यूरियोटेलिक होते हैं, ठीक थिक पेस्ट की तरह, जैसे तुम ब्रश करते हो कोलगेट वगैरह, हाँ, तो वैसे कोलगेट की तरह होते हैं, थिक पेस्ट की तरह होते हैं। This animal is excreted nitrogenous wastage as uric acid, they form of pellets और पेस्ट, पीलेट्स और पेस्ट, ताकि मिनिमम पानी का लॉस हो, है ना, मिनिमम पानी का लॉस हो, and they are called ureotelic. Reptiles, birds, land snails, insect are this category, right? समझ गए। मैं हॉस्पिटल में हूं और क्लास देख रहा हूं, इंदु थापा, यही है, यही सफलता की निशानी है। जहां पे रहो, शादी में रहो, हॉस्पिटल में रहो, कहीं पे रहो, रोजाना 11 बजे आओ, यही सफलता की कुंजी है बेटा, यही सफलता की कुंजी है।
<clears throat> चलो, क्या कह रहे हो सर, आज नहा के आए हैं इसलिए अच्छे लग रहे हैं। अबे तुम लोग को कैसे पता चल जाता है बे? दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा। आओ बेटा LNJP hospital चीर ही देंगे। आओ, तो टाइप ऑफ एनिमल थोड़ा सा अगर दिख रहा है तो ठीक है, नहीं दिख रहा है तो ये नोट्स मिल जाएगा आपको। मैंने 3 कैटेगरी बना दिया है ना, तो आपको अगर बकवास पढ़ने की जरूरत नहीं है तो ये टेबल को पढ़ लोगे काम निपट जाएगा, ठीक है। इस टेबल को पढ़ लोगे काम निपट जाएगा। अमोनोटेलिक, यूरियोटेलिक, यूरिकोटेलिक, ठीक है। इससे अमोनिया एक्सक्रीट होगा, इससे यूरिया और इससे यूरिक एसिड, ठीक है। रिक्वायरमेंट ऑफ वाटर बहुत ही ज्यादा, ठीक है, इसमें कम और इसमें बहुत ही कम। कैसे होगा एक्सक्रीशन अमोनिया का? Diffusion across the body surface through the gills surface in the fish and ammonium ion. पूरा जो अभी तक पढ़ाया है मैंने सबका एक ही पेज पे है, ठीक है। अब एक ही पेज पे पूरा एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं आ सकता है वे। बड़े बड़े चमत्कारी लोग हैं कि पूरी एक पेज पे एक्सक्रीटरी सिस्टम छाप देते हैं, क्योंकि वो एनटीए के चाचा लगते होंगे या मामा लगते होंगे, क्योंकि एनटीए ने बता दिया कि बेटा इस पेज पे वही चीज लिखो जो हम बता रहे हैं, और ये एक ही चीज पूछेंगे। फिर कैसे संभव हो सकता है भाई, कैसे बातें कर रहे हो? Ammonia produced by the metabolism is converted into the urea and this liver they release। देखो जितने भी ये क्वेश्चन आया हुआ, ये क्वेश्चन आया हुआ, ठीक है। जितने भी नाइट्रोजनस वेस्ट हमारे शरीर के अंदर बनते हैं वो कहाँ बनते हैं बेटा? लीवर के अंदर। तुम लोग किडनी पे मार देते हो, अबे किडनी रिमूव करता है। किडनी क्या करता है? रिमूव करता है। बनता कहाँ है? लीवर के अंदर, ठीक है। बनता कहाँ है? लीवर के अंदर। तो ammonia produced by the metabolism is converted into the urea in the liver and release into the blood, और ब्लड के माध्यम से सीधा वो किडनी में पहुंचता है और किडनी वहां से निकाल देता है, ठीक है। और ये कुछ का कुछ नहीं है। टॉक्सिसिटी की बात करें, जहरीला की बात करें तो जहरीला कौन सा है सबसे ज्यादा? हाईएस्ट जहरीला is ammonia, उससे कम यूरिया और उससे भी कम यूरिक एसिड, उससे भी कम यूरिक एसिड, ठीक है। जैसे तुम ज्यादा फैटी चीज खाओगे, है ना, फैटी चीज खाओगे, तला भुना खाओगे, ऑयली चीज खाओगे, तो उससे आपका एक्सक्रीटरी मतलब सिस्टम थोड़ा सा गड़बड़ा जाएगा, डाइजेस्टिव सिस्टम भी गड़बड़ा जाएगा। मुझे आज तक समझ नहीं आया, शायद 150 बच्चे हैं, इनसे पूछता हूँ। एक आपको पता होगा कि जितने भी हीरो हीरोइन होती हैं वो अपने डाइट को लेके कितना कॉन्शियस रहती है, यस और नो? बहुत कॉन्शियस, मतलब मुझे लगता है कि 3-4 डाइट्रियन उनके पास होंगे, कि सुनो Sara Ali Khan, no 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 no, this is not good for you, मत खाओ मत खाओ। सारा अली खान खा ही रही है तब तक वो हटा दिए, डाइटिशियन उसके पीछे ही है, ठीक है, है ना, डाइटरी उसके पीछे ही है। जैकलिन कुछ खा रही है, मान लो जैकलिन फर्नांडिस है ना, वो कुछ खा रही है, मान लो कि पूरी खा रही है, तो दो पूरी खा ली तो तीसरी पूरी के पास डाइटरी ना आ जाएगी, दो is sufficient, तीसरा इज हानिकारक, है ना। तो मुझे ये आज तक समझ नहीं आया कि बादशाह ने आखिर ऐसे क्यों कहा कि खाने में वो खाली बटर खाए, कोई हीरोइन खाने में खाली बटर कैसे खा सकती है, समझ नहीं आ रहा, है ना। हम लोग जैसे लोग खा सकते हैं वैसे तो। फैटी और ऑयल चीज जो है, फैटी और ऑयल चीज आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ा सकता है, है ना। चलो अब एक्सक्रीटरी ऑर्गन के बारे में बात करते हैं ना, एक्सक्रीटरी ऑर्गन के बारे में बात करते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन के बारे में बात करते हैं, एक्सक्रीटरी ऑर्गन के बारे में बात करते हैं। In the most of the invertebrates these structures are simple tubules form, whereas the vertebra have a complex tubular organ that is called kidney. तो हमारे पास किडनी है, है ना, हमारे पास माँ है तो हमारे पास किडनी है। तो किडनी क्या करता है कि कुछ भी खाओ सबको बाहर निकाल देगा, ठीक है, कुछ भी खाओ किसी को बाहर निकाल देगा। तो कुछ और भी किडनी के अलावा कुछ सेल्स, कुछ छोटे छोटे ऑर्गेनलीज पढ़ लेते हैं जो आपके एनसीईआरटी में लिखा हुआ है और एक क्वेश्चन आता है। प्रोटोनेफ्रीडिया और फ्लेम सेल, मुझे लगता है कि NEET 2022 में आ चुका है, है ना, बस खाली मारना है टिक। तो एक क्वेश्चन आएगा कि प्रोटोनेफ्रीडिया और स्टेम सेल कौन से ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं। तो बेटा रटो, जोर जोर से बोलो जहां पे पढ़ रहे हो। Platyhelminthes, flatworm example planaria, planaria, फिर दूसरा रोटिफर, कुछ एनालिड्स, कुछ सेफेलोकॉर्डेट्स, कुछ एम्फिऑक्सिस, कुछ प्रोटोनेफ्रीडियंस, है ना। तो ये जो है, जो भी गोला मारा है बेटा, ये गोला बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी गोला मारा है, आस्था कुशवाहा लाइक ठोको सभी लोग, हाँ बेटा लाइक ठोको, लाइक ठोको, लाइक ठोको, लाइक ठोको। तो जो है Platyhelminthes, flatworm example planaria, rotifers, some annelids, cephalochordates, amphioxus, protonephridia, primarily concerned with the ionic and fluid volume regulation, example osmoregulation, example osmoregulation, example osmoregulation. Nephridia are the tubular excretory structure of the earthworm and other annelids. Nephridia help in remove the nitrogenous wastes and maintain the body fluid and ionic balance. Nephridia जो है अर्थवॉर्म में होता है, इसको याद रखिएगा। नेफ्रीडिया कहाँ होता है? अर्थवॉर्म में होता है। नेफ्रीडिया कहाँ होता है? अर्थवॉर्म में होता है। मालफिजियन ट्यूब्यूल्स किसके अंदर होता है? हाँ जी, मालफिजियन ट्यूब्यूल्स किसके अंदर होता है? सारे इंसेक्ट के अंदर होता है। कॉकरोच। आया हुआ क्वेश्चन है NEET के अंदर, आया हुआ क्वेश्चन है NEET के अंदर। ये पूरा का पूरा नोट्स NEET पे ही डिपेंडेंट है और ये नोट्स फ्री में अवेलेबल है। कहाँ पे? टेलीग्राम पे। टेलीग्राम से जुड़ जाना। तो insect including cockroach, Malpighian tubules help in removal of osmoregulation wastage and osmoregulation के लिए सहायक होते हैं, ठीक है। तो एनिलिड्स है ना, एक सेकंड दीजिएगा, इसका फोन आ रहा है,
With regards to the recent transaction done on your Yes Bank credit card ending.
अरे भैया अब। तो एंटीनल ग्लैंड, इन बैंक वालों को कैसे पता चल जाता है कि हम क्या खरीदे हैं? देख रहे हो कितना। एंटीनल ग्लैंड और ग्रीन ग्लैंड, ये भी NEET 2022 में क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। They perform the excretory function, example crustacean like prawn, crustacean like prawn, crustaceans like prawn, ठीक है, क्रस्टेशियंस लाइक प्रॉन। नोट करने वाली बात है ये है कि the bleeders canal, ये आया हुआ क्वेश्चन है बेटा, Bidder's canal is present in the kidney of male frog which is associated with the passage of sperm. 5 बार इस लाइन को उच्चारण करिएगा, 5 बार इस लाइन को उच्चारण करिएगा। Bidder's canal is present in the kidney of male frog and associated with the passage of sperm. आया हुआ क्वेश्चन है, आता है, आता रहेगा, आता रहेगा। अब हम बात करते हैं किडनी से। किडनी के बारे में अब हम बात करेंगे। यहाँ पे थोड़ा धुंधला धुंधला दिखाई दे रहा होगा, कोई बात नहीं, हम इसको कर लेंगे। तो पहला बात कि इसको देख के हम दूसरा डायग्राम बनाएंगे यहाँ पे। तो ये किडनी है, पहला किडनी जो है, ये किडनी जो है बीन शेप होता है। कौन सा बीन? ऐसे नहीं कि बीन बजा दो सांप आ जाएगा, अब बीन का मतलब ऐसे, ठीक है। और इस किडनी के ऊपर एक ग्लैंड रहता है, किडनी के ऊपर एक ग्लैंड रहता है। इस ग्लैंड का नाम बोलो adrenal gland, adrenal gland, right, adrenal gland. इस किडनी के अंदर ऐसे ऐसे मेडुलरी पिरामिड होते हैं। क्या होते हैं? मेडुलरी पिरामिड होते हैं। इस किडनी के अंदर ऐसे ऐसे मेडुलरी पिरामिड होते हैं। This is a medullary pyramid, medullary pyramid. MP लिख दूं, मध्य प्रदेश नहीं समझ लेना। और ये पूरा क्लियर एरिया है, इस क्लियर एरिया का नाम बोलो renal pelvis, पेल्विस, ठीक है। इन नोच का नाम कोई बता सकता है? हाइलम। और इसी से क्या निकलेगा बेटा? ये यूरेटर, बोलो यूरेटर, ठीक है। इसी से यूरेटर निकलेगा जो यूरिनरी ब्लैडर में आके खुलेगा, और यूरिनरी ब्लैडर से नीचे ये वाला जो है this is called urethra, जिससे सुसु करते हैं लोग, है ना। किडनी के चारों तरफ एक थिन कवरिंग होती है, इसको क्या बोलते हैं? रीनल कैप्सूल। खाने वाला नहीं बे, रीनल कैप्सूल, ठीक है, रीनल कैप्सूल। और मेडुलरी पिरामिड और रीनल कैप्सूल के बीच में डिस्टेंस देख रहे हो, ये दूरी सही जाए ना, हाँ ये दूरी सही जाए ना, ये दूरी सही, सही या गलत? सही मतलब टॉलरेंस नहीं हो रहा है। तो जब टॉलरेंस नहीं है तो भाग के चले जाओ बे, अभी तो सब चीज़ खुला हुआ है, थोड़े दिन में बंद भी हो जाएगा, लॉकडाउन में आ सकता है। तो ये देखो, ये जो रीनल कैप्सूल है और मेडुलरी पिरामिड है, इसके बीच में जो डिस्टेंस है, this distance is called, कोई बता सकता है इस डिस्टेंस का नाम? हाँ जी, कोई बता सकता है इस डिस्टेंस का नाम? It is a cortex, it's a cortex, brain वाला नहीं, कॉर्टेक्स। तो देखो जनरली इस किडनी के अंदर, इस किडनी के अंदर, हाँ जी, इस किडनी के अंदर दो पार्ट होते हैं, पहला पार्ट कॉर्टेक्स और दूसरा पार्ट मेडुला। पहला पार्ट कॉर्टेक्स, दूसरा पार्ट मेडुला। और पूरी किडनी में क्या होते हैं? नेफ्रॉन होते हैं। क्या होते हैं? नेफ्रॉन होते हैं। तो the nephron is the structural and functional unit of kidney. यानी किडनी जो है बेसिकली नेफ्रॉन से ही निर्मित है और नेफ्रॉन की वजह से ही ये काम करता है। किडनी जो है नेफ्रॉन के वजह से निर्मित है और नेफ्रॉन के वजह से ही काम करता है। अगर हम बहुत ही सही से बनाएं, मतलब कुछ इस प्रकार अगर किडनी को बनाएं तो कुछ ये देखिए नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर बना दिया मैंने, लगे हाथ नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर, और एक लाइन खींचो। ऊपर जो है, ऊपर वाला हिस्सा that is called cortex, और नीचे वाला को कहते हैं हम मेडुला। नीचे वाला को क्या कहते हैं? मेडुला। तो मेडुला मतलब यहां से लेके पूरा यहां तक स्ट्रक्चर होगा, उसे हम मेडुला कहेंगे। तो मेडुला में क्या आएगा? लूप ऑफ हेनले, LOH। हम पूरा डिस्क्राइब करेंगे इस स्ट्रक्चर को, टेंशन ना लीजिए। This is called vasa recta, This is called vasa recta, this again loop of Henle, and this one is a collecting duct. अब क्वेश्चन आता है कि क्या मेडुला में कौन कौन से पार्ट होते हैं, तो क्या बताएंगे आप? Loop of Henle, vasa recta and some part of collecting duct. देख के बता दो, देख के बता दो। एक कप है तो this is called Bowman capsule, BC, BC बेटा Bowman capsule. This is called PCT, proximal convoluted tubules. This is called DCT, distal convoluted tubules, and this is a CD. तो कॉर्टेक्स के अंदर क्या क्या चीजें आ रही हैं? BC, Bowman capsule, PCT, proximal convoluted tubules, DCT, distal convoluted tubules and CD, collecting duct. इसमें ग्लोमेरुलस भी आएगा, वो हम बाद में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट मैंने सारे स्ट्रक्चर यहाँ पे बता दिया आपको जो यहाँ पे है। अच्छा, किडनी को जो ये आर्टरी लेके आ रही है, इस आर्टरी का नाम है, इस आर्टरी का नाम है रीनल आर्टरी, जो मतलब ये एक्चुअली एब्डोमिनल आयोटा की ब्रांच है, ठीक है। This is a branch of abdominal aorta. और जो किडनी से सारा चीज लेके जाएगी that is inferior vena cava से सीधा हमारे हार्ट में पहुंच जाएगा, इंफीरियर वेना कावा से हार्ट में पहुंच जाएगा। So in human the excretory system consist of pair of kidney. दो हमारे किडनी होते हैं, दो हमारे यूरेटर होते हैं, और एक क्या होता है, एक क्या होता है, यूरिनरी ब्लैडर। दो किडनी ऊपर ही होते हैं बेटा, पीछे रेट्रोपेरिटोनियल स्ट्रक्चर है। दो किडनी, दो यूरेटर और एक यूरिनरी ब्लैडर, एक यूरिनरी ब्लैडर, दो नहीं होता वे, दो रहेगा तो तुम तो जाओगे ही नहीं। तो in human the excretory system consist of pair of kidney, one pair of ureter and a urinary bladder and a urethra. एक ही यूरेथ्रा होता है जिसे सू से सुसु कर देते हो, ठीक है। समझ में आई बात? That's great. So kidney are reddish brown. देखो ये कहने में और सुनने में और पढ़ने में अच्छा लगता है, वैसे देखोगे रियलिस्टिक तो रेडिश ब्राउन होता नहीं है, है ना। तो तुम मान लो कि सर्जरी फाइनल ईयर में गए और जाके वहाँ सर्जन से कहा सर हमने तो पढ़ा था बचपन से कि रेडिश ब्राउन है तो है ही नहीं। बेटा कहीं सर्जन जो है, सर्जन का दिमाग सटक्का हुआ रहता है, वैसे ही चला कर तुमको चीरा ना मार दे, ठीक है। इसलिए सुनने और देखने में अच्छा लगता है, वैसे पाया नहीं जाता है, ठीक है। तो they are reddish brown, क्योंकि हम देखे हैं ना इसलिए बता देते हैं। जो लोग देखे नहीं है वो reddish brown reddish brown reddish brown ही चलाएंगे, वैसे होता नहीं है। Bean shape structure, they are situated between the level of last thoracic vertebra. Last thoracic, thoracic कितना वर्टेब्रा होता है थोरैक्स में, कितना वर्टेब्रा? टी, बोलो बोलो, T12। T thoracic vertebra कितना होता है बे? हाँ ये तो बता दो। थोरासिक है? लंबर L5, thoracic 12 होता है, बहुत बढ़िया। लंबर पहला, ठीक है। तो thoracic, last thoracic vertebra T12 and lumbar third vertebra, 1 से 3 के बीच में ये रहता है किडनी, ठीक है। तो जैसे ही चेस्ट खत्म हुआ, जैसे ही चेस्ट खत्म हुआ उसके पीछे आपका किडनी शुरू हो जाता है, ठीक है। तो third lumbar vertebra close to the dorsal ventral wall of abdominal cavity, पीछे की साइड किडनी होता है। आप आगे से किडनी को छू के बता नहीं पाओगे, किडनी को छूना बहुत टफ काम है। इस स्लाइड में जितने भी अलग कलर से देख रहे हैं, ग्रीन कलर से देख रहे हैं, जो मैंने लिखा है, this is very very important for your NEET exam. इस NEET एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नॉर्मल क्वेश्चन तो हर कोई बता देता है, ये नहीं बता पाएगा, तो इसलिए आपको ध्यान में रखना है। तो each kidney of adult human is measure about 10 to 12 centimetre in length, 5 to 7 centimetre in width, 5 to 7 centimetre in width, 2 to 3 centimetre is thickness, and average weight is around 120 to 170 gram. इससे क्वेश्चन आएगा, इससे क्वेश्चन आएगा, इससे क्वेश्चन आएगा। तो किडनी का जो है 10 से 12 सेंटीमीटर क्या है लेंथ है, 5 से 7 सेंटीमीटर क्या है बेटा विड्थ है, 2 से 3 सेंटीमीटर क्या है थिकनेस है, और वेट कितना है 120 से 170। Birds, Cyclostomata, cartilaginous fish, snake, crocodile, urinary bladder is absent. तो this is additional जानकारी for you, this is additional जानकारी फॉर you कि इनमें ये नहीं होते हैं, इनमें ये नहीं होते हैं। तो यूरिनरी ब्लैडर इसमें नहीं होता है, यूरिनरी ब्लैडर नहीं होता है। So toward the centre of inner concave surface of the kidney which is a notch, इस नॉच का नाम है hilum, hilum. This notch is called hilum, through which the ureter, blood vessels, nerves are entered. तो पहले तो यूरेटर यहां से ऐसे निकलेगा, ब्लड वेसल भी जाएगा, नर्व्स भी इसके अंदर जाएगा, सब चीज जाएगा निकलेगा, यही रास्ता है। जैसे हमारे घर में दरवाजा होता है ना, अबे दरवाजा होता है उसी से लोग जाते हैं, उसी से लोग आते हैं। ऐसा थोड़ा ना बालकनी से कूद के आ रहे हो फिर तो गड़बड़ हो जाएगा, फिर से और किसी के लिए आ रहे हो। तो नॉर्मल प्राय लोग इसी से जाते हैं आते हैं ना, अच्छे लोग, सभ्य लोग। तो यहीं से सारा चीज यूरेटर ये सब चीज अंदर जाता है। तो toward the centre of the inner concave surface the kidney is a notch called hilum through which the ureter, blood vessels and nerves can be enter, है ना, नर्व्स can be enter.
Inner to the hilum, the broad funnel shape called renal pelvis with the projection is called calyces. इस प्रोजेक्शन को क्या कहते हैं? कैलाइसिस कहते हैं। इस प्रोसेस को कैलाइसिस कहते हैं, calyces. So outer layer of kidney, जो अगर आप लेयर देखेंगे, outer layer is very tough capsule. Kidney is a outer layer is a capsule. Her organ का अपना अपना कवरिंग होता है, जैसे हार्ट में बताया था पेरिकार्डियम, लंग्स में बताया था प्लूरल मेम्ब्रेन, है ना, स्टमक में भी बहुत सारी चीज होते हैं। तो ऐसे इसके अंदर भी अपना एक प्रोटेक्टिव लेयर है, that's protective layer is capsule. और inside the kidney there are two zone, the outer cortex and the inner medulla. अभी अभी बताया था कि यहाँ पे ऐसे मेडुलरी पिरामिड होते हैं, है ना। तो मेडुला से बिल्कुल यहाँ तक, मतलब कि जो हमारा रीनल पेल्विस है, तो मेडुला से रीनल पेल्विस तक वाले एरिया को हम क्या कहते हैं? इनर मेडुला कहते हैं। और कैप्सूल से मेडुला जहां से शुरू हो रहा है that is called cortex. अभी अभी मैंने बताया भी था कि कॉर्टेक्स में क्या चीजें आती हैं और मेडुला में क्या चीजें आती हैं, है ना। तो medulla is divided into the conical masses, medullary pyramid, projection and calyces. तो अंदर यहाँ से इस डायग्राम से भी आप देख सकते हैं, है ना। हाँ, यहाँ देखो, तो cortex extend in between the medullary pyramid as renal column of Bertini. यहाँ पे क्लियर एरिया आप देख पा रहे हो, this is the cortex. ये देख रहे हैं क्लियर एरिया, यहाँ पे पूरा जो एरिया जो ऐसे ऐसे मैं पेन चला रहा हूँ, this is called cortex, right. और ये कैप्सूल है, this is the renal capsule, और ये पिरामिड है, पिरामिड। और इसके बीच में देख पा रहे हैं रीनल कॉलम ऑफ वर्टीनी इसे बोलते हैं, इसके बीच में रीनल कॉलम ऑफ वर्टीनी है। ये रीनल आर्टरी अंदर जा रही है, रीनल वेन बाहर जा रहा है, यूरेटर आ रहा है, and this is called renal pelvis, इसे रीनल पेल्विस कहते हैं। तो आज के लिए रहने दें, थोड़ा थोड़ा पढ़ोगे तो इंटरेस्ट बना रहेगा। ये पूरा नोट्स हम अभी टेलीग्राम पे शेयर कर देंगे। और आज हम 8 बजे मिलेंगे आपसे अनअकैडमी के ऊपर, 8 बजे मिलेंगे अनअकैडमी के ऊपर। इकोलॉजी पढ़ के आइएगा और मोस्ट प्रोबेबली बायोडाइवर्सिटी पढ़ के आइएगा, है ना। गेस the word series रहेगा, guess the word series, guess the word series करेंगे बहुत बढ़िया से, है ना। इनवाइट कोड बेटा डॉक्टर SK Singh लगा के फ्री में क्लास कर सकते हो, फ्री क्लास का आनंद ले सकते हो। Thank you so much.